कल का दिन अहम है। दीपिका पादुकोण यानी डी, करिश्मा यानी के, डी और के को अलग अलग पूछताछ करने के बाद एक साथ aamne saamne बिठाकर कन्फ्रंट कराया जाएगा। जी हाँ, जब से चैट बाहर आई है डी और के की, तब से तहलका मचा हुआ है। दीपिका पादुकोण और करिश्मा के बीच माल को लेकर, ड्रग्स को लेकर चैट हुई है। एक ऐसा व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें दीपिका भी एडमिन थी, आ, सभी लोग एडमिन थे और उस ग्रुप में ड्रग की चैट्स हुआ करती थी। अब ऐसे में ये बहुत बड़ा सवाल है, चूँकि आज ये भी खबर आई कि दीपिका ने ये कहा कि वो नहीं जानती कि उनके फ़ोन से कब ये ड्रग चैट किए गए। आ, उनकी लीगल टीम ने इस तरह की स्ट्रेटजी बनाई है कि सेलिब्रिटीज़ को हमेशा फ़ोन उनका उनके पास नहीं होता, उनके मैनेजर्स के पास भी होता है। अब जाहिर सी बात है, करिश्मा आज जाकर लगभग साढ़े आठ घंटे, बहुत सारे घंटे वो पूछताछ कर चुकी हैं, काफ, काफ़ी घंटे बैठी रही जहाँ पर उन्होंने ड्रग चैट्स को स्वीकारा है कि हाँ इस तरह की चैट हुई है, मगर ड्रग कंज्यूम करने पर उन्होंने कोई क्लियर बयान नहीं दिया है। अब अगर दीपिका करिश्मा पर पूरा आरोप लगाती हैं, करिश्मा दीपिका पर लगाती हैं, तो aamne saamne बैठकर स्ट्रेटेजी तो बनाई होगी, लीगल एडवाइस तो दोनों ने ली होगी। भले करिश्मा मैनेजर है मगर करिश्मा क्वान को रिप्रेजेंट करती हैं, तो क्वान के पास बहुत पैसा है, क्वान ने उनके लिए लीगल एडवाइस असिस्ट की होगी। तो ऐसे में कल जब दीपिका और करिश्मा को aamne saamne बिठाकर बातचीत की जाएगी, confrontation किया जाएगा, तब असली सवाल जवाब सामने आएंगे। बड़ा सवाल यह है कि क्या दीपिका और करिश्मा इस बारे में अलग से बात कर रहे होंगे या फिर उनमें तनातनी होगी और कल सीधे मुकाबला होगा। ये बड़ा सवाल है। क्या वो एक दूसरे के सपोर्ट में बात करेंगे या फिर एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाते हुए नजर आएंगे। कल जब करिश्मा और दीपिका यानी सेलिब्रिटी हीरोइन नंबर वन और हीरोइन नंबर वन की मैनेजर नंबर वन करिश्मा, इन दोनों को जब कन्फ्रंट कराया जाएगा तो उसका क्या नतीजा होगा। बेहद अहम दिन होने वाला है कल। aamne saamne बैठकर confrontation में कुछ ना कुछ तो मानना ही होगा। पहले दोनों से अलग-अलग बयान लिए जाएंगे और उसके बाद बयानों को मेल कराया जाएगा aamne saamne बिठाकर, जिस तरह से आमतौर पर कोई भी जांच एजेंसी जांच करती है। नज़र है हमारी लगातार इस पर आ, पूरी तरह से आप तक खबर लेकर आएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त सरिता।